देश में बना सबसे घातक लड़ाकू विमान, जिससे कांप उठे चीन और पाकिस्तान जैसे देश। वायुसेना का यह विमान, जिसकी सीमा पर मौजूदगी पाकिस्तान को डराने के लिए काफी है, इसके आगमन का लंबे समय से इंतजार किया जा रहा था। हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड मार्च में L I C mark one A लड़ाकू विमान वायुसेना को सौंपने की तैयारी में है। इससे संकेत मिलता है कि यह सुपरसोनिक लड़ाकू विमान जल्द ही वायुसेना के बेड़े में शामिल हो जाएगा और Tejas mark one A fighter jet की पहली उड़ान 28 मार्च 2024 को बेंगलुरु स्थित हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के प्लांट में हुई थी। ये फ्लाइट करीब 18 मिनट लंबी थी। इस विमान में digital fly by wire flight control computer DFCC स्थापित किया गया है। आम आदमी के शब्दों में डीएफसीसी का मतलब है फाइटर जेट के मैनुअल फ्लाई कंट्रोल को हटाना और उन्हें इलेक्ट्रॉनिक इंटरफेस से बदलना, जिसका मतलब है कि कई चीजें कंप्यूटर के हाथ में हैं, जबकि रडार विमान को पायलट के निर्देशों के अनुसार संतुलित और नियंत्रित बनाए रखता है। एलिवेटर एरोन फ्लैप, जो इलेक्ट्रॉनिक रूप से नियंत्रित फ्लाई लाइव वायर हैं, आत्मसंतुलन प्रदान करते हैं और फाइटर जेट को स्थिर करते हैं, जिससे यह सुरक्षित हो जाता है। यह लड़ाकू विमान तेजस वन के समान है, हालांकि महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं। उदाहरण के लिए, यह एक अत्याधुनिक इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सूट, उत्तम ध्येय रडार सेल्फ प्रोटेक्शन जैम और रडार नोटिफिकेशन रिसीवर से लैस है। इसके अलावा एक ईसीएम पोर्ट बाहर से डाला जा सकता है। यह पिछले मॉडल की तुलना में थोड़ा हल्का है, लेकिन आकार में उतना ही बड़ा है। इसकी लंबाई 43.4 फीट और ऊंचाई 14.5 फीट है। कॉम्बैट रेंज सात सौ उनतालीस किलोमीटर है। हालांकि फेरी रेंज की सीमा 3000 किलोमीटर है। यह विमान अधिकतम 50,000 फीट की ऊंचाई तक उड़ान भर सकता है। कुल मिलाकर नौ हार्ड पॉइंट हैं। इसके अलावा एक 23 मिमी डबल बैरल तोप है। नौ अलग अलग रॉकेट और मिसाइलों को हार्ड पॉइंट्स में रखा जा सकता है या उन्हें जोड़ा जा सकता है। भारतीय वायु सेना को 180 तेजस की आवश्यकता है। तिरासी एलसीए मार्क वन ए और सत्तानवे अन्य लड़ाकू विमानों के लिए एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किया गया है। भारतीय वायु सेना ने वनवे से पहले तेईस तेजस लड़ाकू विमानों का अनुरोध किया था और लगभग 30 जेट की आपूर्ति की गई थी। इसके बाद शेष तिरासी लड़ाकू विमान 2024 और 2028 के बीच उपलब्ध होंगे। संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड, चेक गणराज्य, ब्राजील, दक्षिण कोरिया, रूस, चीन, इटली और रोमानिया सभी के पास हल्के लड़ाकू विमान बेड़े हैं। क्या आप जानते हैं कि भविष्य में इसमें कौन से हथियार लगाए जा सकते हैं?
एस्ट्रा एम के थ्री मिसाइल का परीक्षण किया जा रहा है। यह 350 किलोमीटर की रेंज वाली हवा से हवा में मार करने वाली दृश्य सीमा से परे मिसाइल वराम है। यह अधिकतम 6 से 8 हजार फीट की ऊंचाई तक पहुंच सकता है। यह 500 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलती है। सन 2000 में इस मिसाइल का एक परीक्षण हुआ था। यह बिजली की तेजी से प्रतिद्वंद्वी पर हमला करता है। इसमें रैमजेट इंजन लगा है, जिसे टैक्टिकल एडवांस्ड ड्रेन से जाना जाता है। यह एक निर्देशित स्टैंड ऑफ हथियार है जो उच्च विस्फोटक का उपयोग करता है और तीन अलग-अलग वजनों में उपलब्ध है, 250 किलोग्राम, 450 किलोग्राम और 500 किलोग्राम। यह एक मध्यम दूरी की नौसैनिक एंटीशिप मिसाइल है जिसकी रेंज 250 से 350 किलोमीटर और अधिकतम गति 564 किलोमीटर प्रति घंटा है। चौथी सबसे खतरनाक मिसाइल है brahmos, जो भारतीय वायुसेना की मजबूत, सटीक और तेज हवा से सतह पर मार करने वाली एंटी रेडिएशन मिसाइल है। इस मिसाइल को देश के युद्धपोतों और तेजस लड़ाकू विमानों में लगाने का इरादा है। यह 290 किलोमीटर रेंज, 1.5 टन वजन, 20 फुट लंबाई और 50 सेंटीमीटर व्यास वाली अगली पीढ़ी की मिसाइल है। लॉन्च करो और भूल जाओ तकनीक वाली मिसाइल है। ऐसी कई विविधताएं हैं जिन्हें हवा, पानी या जमीन से लॉन्च किया जा सकता है। मुद्दा यह है कि इसका शुरुआती बेड़ा पाकिस्तान की बीकानेर सीमा के पास तैनात किया जाएगा। यह किसी भी मौसम और किसी भी स्थिति में उड़ सकता है। रक्षा मंत्रालय ने फरवरी 2021 में वायु सेना द्वारा एलसीए मार्क ओडीआई लड़ाकू जेट की खरीद को मंजूरी दे दी। एलसीए मार्क वन ए को पश्चिमी सेक्टर में तैनात किया जाएगा, जहां यह पाकिस्तान पर नजर रखेगा और जरूरत पड़ने पर उचित जवाब देगा। आप क्या कहते हैं मित्रों? भारत की कार्रवाई से पाकिस्तान को कितना खतरा? कृपया हमें वीडियो के कमेंट में बताएं और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें।